नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल में। और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ दो बड़ी खबरें। मैं आज स्टडी की वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मोबाइल फ़ोन में कुछ खराबी आ गई है, तो इसीलिए मैं छोटी-छोटी वीडियो ही बना पा रहा हूँ। इसीलिए जो भी करंट अफेयर है, जो भी करंट सिचुएशन है हिमाचल प्रदेश में, उससे रिलेटेड मैं आपके लिए वीडियोज़ अपलोड कर रहा हूँ। तो I hope you don't mind. तो आज हम बात करेंगे दो बड़ी खबरों के ऊपर जो कि आजकल हिमाचल प्रदेश में काफ़ी ज़्यादा फेमस है। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आपको बताया गया है, चयन प्रक्रिया में बदलाव करने वाला हिमाचल दूसरा राज्य बना। सबसे पहला राज्य कौन था? गुजरात। जो भी सिलेक्शन होती थी स्टूडेंट की, उनकी प्रक्रिया को चेंज करने वाला जो राज्य बना है दूसरा, वो बना है हिमाचल प्रदेश। पहला जो है वो गुजरात है। तो आइए इसके बारे में देखते हैं कि यहाँ पर क्या-क्या बताया गया है और किसके अकॉर्डिंग ये प्रक्रिया जो है होगी। तो ये राज्य ब्यूरो शिमला के द्वारा आई गई न्यूज़ है। प्रशासनिक सेवा चयन प्रक्रिया में दो प्रकार के सुधार करने वाला हिमाचल गुजरात के बाद दूसरा राज्य बन गया है। अब एक पद के लिए यदि ए, एक ही उम्मीदवार है तो उसे लिखित परीक्षा से गुजरना पड़ेगा। सीधा साक्षात्कार के लिए बुलाने की व्यवस्था खत्म कर दी है, यानी डायरेक्ट इंटरव्यू नहीं होगा। इसी तरह से पहले प्रशासनिक सेवा में चयन के लिए साक्षात्कार पर निर्भर करता था, मगर अब लिखित लिखित परीक्षा 65 फीसदी तथा साक्षात्कार 35 फीसदी अंक के आधार पर चयन हुआ है, यानी 65 एंड 35 के पार्ट में उन्हें डिवाइड किया गया है। जो एग्ज़ाम होगा 65 परसेंट जो है वो एग्ज़ाम के नंबर जुड़ेंगे और 35 जो है वो आपके जो इंटरव्यू होगा उसके नंबर जुड़ेंगे। राज्य लोक सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष मेजर जनरल डीबीएस राणा का कहना है कि प्रथम एवं द्वितीय श्रेणी की भर्ती प्रक्रिया में पारदर्शिता लाने के लिए बदलाव किए गए हैं। यानी आपको यहाँ पे सारा का सारा यही बताया गया है कि जो कि उसमें चेंजेस होंगे, जो भी चेंजेस है वो क्यों किए गए ताकि वहाँ पे कोई भी करप्शन ना हो। एक पद और एक उम्मीदवार है तो भी लिखित परीक्षा होगी और अब लिखित वो साक्षात्कार होगा चयन का आधार। तो ये आपके पास पहली नोटिफिकेशन है। और सेकंड है हमारे पास बसेस की बसेस कब चलेगी। तो हिमाचल प्रदेश में 24 से जो है बसेस चलने के पूरे के पूरे आसार आ चुके हैं, क्योंकि जो मीटिंग है वो आपके पास होगी ट्वेंटी थर्ड को कैबिनेट की मीटिंग। और जो यहाँ पे है जल्द ही अगर हम इस न्यूज़ को पढ़ते हैं तो यहाँ पे आप पाओगे जल्द ही या हिमाचल में जल्द ही बस रेल सेवा शुरू करने की तैयारी, परिवहन सेवा शुरू करने के लिए कैबिनेट सब कमेटी में चर्चा के बाद अब इस प्रस्ताव को तेईस मई से होने वाली कैबिनेट बैठक में लाया जा रहा है। ओके, तो यहाँ पे जो है बसेस वो चलने के पूरे के पूरे आसार हिमाचल प्रदेश में नब्बे फीसदी बसें चलने के लिए निगम और परिवहन विभाग की तैयार है। यानी 90 परसेंट जो बसेस है वो चलने के लिए बिल्कुल तैयार है, परिवहन जो है उन्हें चलाने के लिए भी तैयार है। बाकियों की मार्केट, बाज़ार सारी चीज़ें खुल चुकी है, मगर जो भी जितने भी लोग हैं उन्हें आने जाने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रही है। तो इसी मुश्किल को आसान करने के लिए सारी की सारी प्रक्रिया की गई है। तो ये आप ऐसा समझ लीजिए कि अब ये चलने के लिए पूरी तरह से तैयार ही है। तो ये आपके पास दो न्यूज़ थी। और एक बड़ी बात ये है कि जो किराए हैं ये सुनने में आया है कि काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ होंगे, अभी पूरी तरह कंफर्म नहीं है। हमने ये सुना है कि अप्रॉक्सीमेटली वन या जो 50 परसेंट है वो किराए इंक्रीज़ हो जाएंगे। It mean जहाँ पे आपके दस रुपये लगते थे अब वहाँ पे पंद्रह रुपये लगेंगे, इतना हमें सुनने में आया है, मगर ये कंफर्म न्यूज़ नहीं है। जब बस चलेगी तो आपको खुद पता लग जाएगा कि कितने जो है किराए में इंक्रीज़ हुआ है या कितनी जो है कितने परसेंट की उसमें बढ़ोतरी हुई है। तो हम आपको जब भी लेटेस्ट न्यूज़ आएगी तो उसके साथ आपको अवगत करवाएंगे। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.